फॉर्म फोर्टी फाइव लाएं।
जी नहीं, फॉर्म 45 मोबाइल के अंदर मौजूद हैं।
अच्छा।
वैसे हर लोग अपनी कार के अंदर लेकर फिर रहे जी।
अच्छा,
अच्छा।
जी जी हाँ जी, वैसे ही है जी।
ऐसा ही होना चाहिए। देखें
अब तो मेरा ख्याल में वो गले में लटका लेना चाहिए ताकि
ये ये हुआ क्या, ये पार्टी में इतने सारे वकीलों की भरमार, सारे वकला जो हैं वो इस पार्टी के ऊपर आ गए हैं।
देखें, अगर वकीलों ने फैसला करना हो ना, वकीलों ने फैसला करना होता तो फिर तो बैठ के आपस में कर लेते,
हम्म
हम्म,
लेकिन अगर फैसला अदालत ने करना है तो फिर अदालत के अंदर ही जाना है या इलेक्शन कमीशन के पास जाना है। अब इलेक्शन कमीशन अदालत के पास भेजती है, अदालत कहती है नहीं इलेक्शन में जाएँ, इलेक्शन कमीशन कहता है नहीं ट्राइब्यूनल में चले जाएँ,
सही है।
हम्म
ताकि ट्रक की बत्ती के पीछे लगे रहें और तब तक जो है वो टेन्योर पूरा हो जाए, जिन्होंने बैठना है मसनद के ऊपर वो बैठे रहें।
अच्छा, अब जो रिलीफ मिला है pti वालों ने बड़ा सेलिब्रेट भी उसको किया कि बानी pti के दो केसेस में पहले रिलीफ हुआ, फिर अगले दिन दोबारा दो केसेस में रिलीफ हुआ।
हम्म,
आप वो मुकदमे लड़ भी रहे थे।
जी बिल्कुल।
अब खुशी की बात तो है एक हद तक, लेकिन क्या इसी खुशी पर बैंक करते हुए यहाँ तक उम्मीद आप लोगों को आ गई है कि वो जेल से बाहर आ जाएंगे? क्योंकि वो जिन सीरियस मुकदमों में जेल में हैं वो मुकदमों की नौइयत डिफरेंट है इनसे जिनमें वो बरी हुए हैं।
ये तो छोटे छोटे मुकदमे हैं, इनमें बरियत का क्या फ़ायदा।
तोड़ फोड़ हो गई या ये वाला सिलसिला,
नहीं नहीं, बड़ा अहम मामला है। उसकी रीज़न ये है कि फॉर एग्जांपल उस वक्त imran khan साहब के ऊपर एक दिन में ये कोई 19 एफ आई आर दर्ज हुई थी जब लॉन्ग मार्च की उन्होंने कॉल दी थी। सबसे पहला पॉइंट उठाने वाला ये है कि किसी के ऊपर भी बेगुनाह एफ आई आर क्यों दर्ज हो, और अगर उसके ऊपर
एफ आई आर तो दर्ज किसी के ऊपर भी कभी भी हो सकती है ना।
एफआईआर तो इल्ज़ाम पे हो सकती है ना दर्ज।
जी नहीं, देखें एफ आई आर दर्ज होने का जो प्रोसेस है उससे अगर पीछे आप चले जाएं तो अगर आपके पास एक एप्लीकेशन आती है, फॉर एग्जांपल कोई एस एच ओ है थाने का, अब उस एस एच ओ ने देखना है कि क्या वाकई ये वकूआ हुआ है या नहीं हुआ। यहाँ पर ये क्या है, ये पॉलिटिकल मुकदमात हैं कि imran khan ने अगर पुरअमन एहतजाज की कॉल दी है तो पहले ही दफ़ा एक सौ चौंतालीस लगा दी जाती है और फिर एफ आई आर दर्ज कर दी जाती है।
हम्म,
एफ आई आर का कोई जवाब बनता है ना। अब आपने अगर दो सौ के करीब केसेस बनाए हैं जिनमें से ज़्यादा केसेस एक सौ नौ के रोल के हैं, नौ मई भी, भी नौ मई जो आ, सारा उसके ऊपर भी जो केसेस बनाए गए हैं खान साहब के ऊपर, उन सब में एक सौ नौ का रोल है।
हम्म, अच्छा।
एक सौ नौ का रोल ये है कि मतलब मशवरे के ऊपर imran khan साहब की माँ के ऊपर जलाओ गिरा हुआ, तोड़ फोड़ हुई। नौ मई के मुकदमात में भी imran khan साहब की ज़मानतें मुख्तलिफ मुकदमात में हो चुकी हैं, अभी कुछ मुकदमात रह गए हैं।
हम्म,
इसी तरह ये जो केसेस थे चार, ये भी पुरअमन एहतजाज था जिसके ऊपर मुकदमात उन्नीस के करीब एक दिन में दर्ज कर दिए गए, सिर्फ खान साहब पे नहीं, तमाम लीडरशिप के ऊपर, और किसी के ऊपर तेरह थे, अली अमीन गंडापुर, उनके ऊपर तेरह मुकदमात।
उनका अरेस्ट वारंट वारंट भी वैसे जारी हुआ हुआ है।
वो तो वारंट निकालते ही रहेंगे ना, क्योंकि एक तरफ अगर जो है वो मसनद पर बिठाने वाले लोग जो चोर जिनका कसूर है उनको कोई छेड़ने वाला नहीं है, कसूर सिर्फ उसका है जो imran khan के साथ खड़ा है। बाकी अगर आप इधर से माल ले जाएं, गाड़ियां भी ले जाएं, लूट लें, बैंक लूट लें, सारा कुछ कर लें, आपका
सही है,
हाँ, तो
कोई कसूर नहीं।
लेकिन
देखें ये तो वक्त पलटता है, ये तो वक्त पलटता है, ऐसा नहीं होता कि हम हम्म
अब अच्छा, ये जो चार केसेस हैं ना, इनका इम्पैक्ट क्या पड़ा है? इम्पैक्ट ये पड़ा है कि मैं इस इन केसेस के अंदर मैंने आर्गूमेंट्स किए हैं, टू फोर्टी नाइन की एप्लीकेशन दी, अदालत के सामने रखा कि दफ़ा एक सौ चौंतालीस लगाने से पहले लवाजमात हैं वो पूरे नहीं किए गए।
अच्छा।
मिसाल के तौर पर पब्लिक जी पब्लिकेशन है करनी है कि दफ़ा एक सौ चौतालीस इस वजह से लगा रहे हैं, कोई ऐसा प्रोसेस नहीं किया गया।
इंतज़ामिया की तरफ से
फिर जो एस एच ओ है उसकी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज हो रहा है, तमाम मुकदमे, तो वो उसके पास पावर नहीं है कि दफ़ा एक सौ चौतालीस एक मजिस्ट्रेट जो है वो लगाता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, और उसकी मुद्दत में एक प्रोसेस है वो फॉलो करना है, कोई नहीं हुआ।
सही है,
फिर कोई एविडेंस नहीं है रिकॉर्ड, क्योंकि imran khan साहब imran khan से कोई उन्होंने जो है वो गोली बरामद की हो, कोई डंडा बरामद किया हो, कोई इस तरह की चीज़ रिकॉर्ड के ऊपर आई हो। तो जब ऐसी चीज़ें भी नहीं है रिकॉर्ड के ऊपर, तो अदालत ने देखा कि कोई एविडेंस नहीं है, कोई शवाहिद नहीं है, कोई गवाह नहीं है, कोई पता नहीं रेडी वाला लेकर आया, कोई पान वाला लेकर आया, और उन्होंने कहा उन्होंने कहा जी हम खड़े थे, हमने देखा जी बिल्कुल गोली आई, डंडा आया, फलां आया।
बरियत हो गई।
एविडेंस है ही नहीं कि imran khan कब कह रहे हैं कि आप जाकर तोड़ फोड़ करो, आपने तो ये केस बनाया ना। तो इस बुनियाद के ऊपर चार केसेस बरी हो गए।
अच्छा, अब कितने केसेस हैं?
अब जिनमें वो अंदर हैं जेल में,
अब जिन जिनमें अंदर हैं वो बड़े केस अहम नौइयत के हैं।
हाँ।
चार केसेस जिनमें इस वक्त खान साहब की जो है गिरफ्तारी डाली गई हुई है। तीन केसेस ऐसे हैं जिनमें खान साहब को सज़ा दी गई है।
सज़ा
वो तीन केसेस कौन से हैं? एक इद्दत के दौरान निकाह वाला केस है, एक है साइफर केस और एक है तोशा खाना केस।
तोशाखाना,
इन तीनों केसेस के अंदर जो अपीलें हैं वो फाइल हुई हैं, लेकिन अदालत के अंदर मामला लटकाया जा रहा है। जैसे केसेस तेज़ी के साथ डिसाइड किए गए थे ना, सज़ाएँ सुनाई गई थी, उस तरह से केसेस जो हैं वो उनकी सुनवाई अपीलों में नहीं हो रही, उनकी ज़मानत के हवाले से नहीं हो रही। तीन केसेस के साथ चौथा जो केस है अलकादिर ट्रस्ट केस, उसमें भी ज़मानत अप्लाई हुई है, लेकिन उसमें ज़मानत की समाअत अब लास्ट हियरिंग के ऊपर वो कहते हैं नैब वाले कि हमने रिटर्न जवाब जमा करवाना है।
अच्छा,
हाँ, imran khan को सज़ा देनी हो तो तीन तीन चार चार टीमें आ जाती हैं और उनको जो है वो
नहीं तो वो कितने अरसे तक ये सारा सिलसिला चल सकेगा कि भाई चलो एक महीना दो महीना और फिर उसके बाद तो मामला आएगा ना अदालत में।
देखिए मामला अदालत में ही है और अदालत में हमारी अपीलें ज़ेर इल्तवा हैं, ज़मानत वाला मामला भी उधर है, लेकिन अदालत में बहाने बनाए जाते हैं, लटकाया जाता है, कभी प्रोसिक्यूटर नहीं है, कभी जज साहब नहीं है, कभी
मतलब ये कि उस ज़मानत वाले पॉइंट पर आ जाएगा। ये बहाने मैं पूछ रहा हूँ कितने अरसे तक चल पाएंगे आपके ख्याल में कानूनी तौर पर अगर देखा जाए?
देखिए अगर कानूनी तौर पर देखा जाए तो एक मिनट भी खान साहब को अंदर जेल में नहीं रखा जा सकता क्योंकि सारे केसेस झूठे हैं। और अगर ये प्रोसीजर
झूठा तो हर शख्स यही कहेगा ना, मतलब मेरे ऊपर भी कोई केस होगा तो मैं यही कहूँगा झूठा है।
वो भी साबित ही होगा ना।
देखें देखें कल चार हो गए ना, तो अगर आपने एक शख्स को जिसको सिक्योरिटी के खदशात अलग, उसके ऊपर वज़ीराबाद में हमला हुआ है अलग, वो सारी चीज़ें हैं, और आ, आप उसको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में उन्नीस मुकदमात में बार बार आप पेश कर रहे हैं कि आज प्री रेस्ट बेल है, आज आर्गूमेंट्स होने हैं, आज कंफर्मेशन के लिए फाइनल आर्गूमेंट्स होने हैं, आज सरकार अवेलेबल नहीं है। वो दस दफ़ा अपना जान का रिस्क लेकर जितनी मशीनरी है वो इस्तेमाल होती है, एस एस पी लग रहे हैं, एस पी लग रहे हैं, और उसके बाद डेढ़ साल के बाद जाकर ये फैसला हो कि वो मुकदमों के अंदर जान नहीं थी, वो झूठे हैं।
हम्म।
तो ये केस भी इसी तरह से है, ये सारे सियासी केसेस हैं। आप देखेंगे कि दिन ब दिन
लेकिन ये उम्मीद कैसे है आप लोगों को कि वो बाहर निकल आएंगे? ये है आइडिया इस वक्त pti का जिस पे आप लोगों ने बैंक किया है।
देखिए हमारा फोकस जो है ना पहले दिन से ये है कि imran khan साहब के केसेस जो है ना उनमें उनकी ज़मानतें हैं, और अब नहीं डील का कोई एलिमेंट नहीं है।
या कहीं कोई डील चल रही है किसी से?
डील ना imran khan करेंगे। मेरी मुलाकात हुई उनसे लास्ट मेरी चार पाँच दिन छः दिन पहले मुलाकात हुई, तो हमेशा जब भी बात हुई है तो वो कहते हैं कि डील क्यों करूँगा मैं।